आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से ग्वार कॉम्प्लेक्स की। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि guar गम का दिसंबर वायदा इस समय जो कारोबार करता नजर आ रहा है वो ग्यारह हज़ार सात सौ सतासी पर है, हल्की सी बढ़त के साथ। और guarseed का दिसंबर वायदा 6327 पर कारोबार करता नजर आ रहा है आधे फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में ग्वार का वायदा बाजार जो हमने रिसेंटली बहुत ही अभी हाल फिलहाल के अंदर तेरह हजार guar गम का जो वायदा था तेरह हजार के ऊपर निकलता देखा था, अब वही guar गम कहीं ना कहीं अब लुढ़कता नजर आ रहा है, फिसलता नजर आ रहा है। इसी के साथ साथ हम देख रहे हैं कि guarseed की भी जो कीमतें हैं वो भी अब नीचे के नीचे से नीचे की ओर गिरती नजर आ रही हैं। ग्वार कॉम्प्लेक्स के अंदर बड़ी तेजी से बिकवाली का दौर देखने को मिल रहा है। इसके कुछ कारण बनते नजर आ रहे हैं, उन पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहला तो ये है कि ग्वार पर जो एएसएम, जो ईएएसएम है, जिसको हम इवेंट बेस्ड सर्विलेंस मार्जिन भी कहते हैं, वो एनसीडीएक्स एक दिसंबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से ग्वार की जो कीमतें हैं उनमें एक बिकवाली का दौर देखने को मिल रहा है। और ग्वार के अंदर हालांकि ये बात भी, इस बात से भी मुकरा नहीं जा सकता है कि ग्वार ने काफी अच्छा मुनाफा भी कमाया है कारोबारियों को, चाहे हाजिर कारोबारी हो या फिर वायदा कारोबारी हो, दोनों ही कारोबारी को ग्वार ने काफी अच्छा लेवल भी दिखलाया है। लेकिन अगर बात करें अपने एक्सपर्ट की, जो कि केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया हैं, उनके मुताबिक guarseed में खरीदारी करने या फिर इसका ट्रेंड देखने के लिए कम से कम आपको चौवन सौ के स्तर का वेट करना चाहिए, क्योंकि इस बार साल 2021 में ग्वार की अंदर जो कीमत, जो तेजी बनी थी उसको कह सकते हैं कि जस्टिफाइड नहीं थी एक तरह से। जिस हिसाब से फंडामेंटल्स थे उनके हिसाब से अगर तेजी देखी जाए तो ये जो तेजी है बहुत ज्यादा है। आपको बता दें कि जनवरी 2021 से अगर अब तक की बात करें तो guar गम ने लगभग 105% से ज्यादा की तेजी दिखा दी है, जो कि किसी भी कमोडिटी के लिए, सिर्फ ग्वार की बात नहीं है, किसी भी कमोडिटी के लिए बहुत बड़ी बात है, 100% से भी ज्यादा का उछाल दे देना। और ऐसा नहीं है कि markets के अंदर guar गम के जो ऑल्टरनेटिव्स हैं, अच्छे विकल्प हैं, वो मौजूद नहीं है, वो भी मौजूद हैं। और अगर किसी भी इंडस्ट्री के लिए जो कॉस्टिंग price है उनके लागत का वो बढ़ता है तो वो जो कंपनीज होती हैं, इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो दूसरी ऑल्टरनेटिव्स की ओर जाते हैं। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना काफ़ी ज़रूरी है। हालांकि इंटरनेशनल मार्केट में crude के प्राइसेस का असर ग्वार की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आया था, लेकिन इसको एक स्पेकुलेशन ही कहा जा सकता है, कोई ज़्यादा फंडामेंटल तेजी वाली इसको नहीं कहा जा सकता, क्योंकि फंडामेंटल्स तेज थे लेकिन इतने भी नहीं थे कि ग्वार की जो कीमतें हैं वो इतनी ज़्यादा जाती नजर आए।
अजय केडिया के मुताबिक ग्वार गम में 9500 से 9800 के स्तर आने का इंतजार करना चाहिए और फिर मार्केट को देखना चाहिए। और उनके मुताबिक ग्वार गम में guarseed के मुकाबले ज़्यादा तेजी देखने को मिल सकती है। तो अभी हाल फिलहाल में ग्वार की कीमतों को पहले अभी वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाएं, ऐसा भी अजय केडिया का कहना है। और फिर उसके बाद मैं जो आपको लेवल्स बताएं उन लेवल्स का वेट करें, फिर ग्वार की मार्केट को देखेंगे ट्रेंड कहाँ जा रहा है, उसके बाद ही अपनी कोई रणनीति बनाएं।